तो फ्रेंड्स यहां पर बात करने वाले हैं आज की वीडियो में कि जो एंसे बीटी यानि की आई टी आई का रिजर्ट जारी हुआ है उसके ओपर थोड़ा सा कुछ चर्चा करेंगे और यहां पर कुछ चर्चा यह रहे हैं फ्रेंड्स की यहां पर काफी स्टुडेंट्स जो है अधिक मात्रा में यहां पर फेल हो चुके हैं और काफी अधिक मात्रा में आपर फेलियर का जो रिजर्ट आ रहा है ठीक है मतलब अगर वो अपना रिजर्ट देखते हैं तो यहां पर उनका रिजर्ट जो है फेल दिखा रहा है एक सब्जेक्ट में अब बात करने है कौन से वाले year के जो student है वो अपना result कैसे देखें और उसका solution कैसे मतलब अपने नंबर कैसे बढ़ाएं और आपको मिलेगा और नंबर बढ़ाने का ठीक है तो इस वीडियो को चर्चा करेंगे भाई देखो वो इस वीडियो को जोड़ देखें जिनका result आप अगर जिदी जो पिर मोड हो गए थे उनका result जारी कर दिया गया है और उसमें क्या है एक subject में जो है जो engineering drawing का आपका subject है उसमें वो fail आ रहा है कुछ वच्चों का यहाँ पर पास भी है ठीक है तो friends हम भी सीगो पर चर्चा करने वाले हैं जो वच्चे मतलब जो friends यहाँ पर result देख चुक number increase हो सकने की संभावना कितनी जादा है ठीक है इस वीडियो के अंतितक बने रहें कोई भी फेक किसी भी पिरकार का आपको गुम रहां नहीं करूंगा जो हकीकत में आपको वही बताऊंगा आपको पता है कि चैनल पर मैं जैसे भी online offline से रिलेटिव बेगेंसी के बारे में अपडेट देता रहता हूं पलपल की और भाई अठोरती के साथ यह नहीं की बिल्कु सटिक जानकार ही दे पाता हूं ठीक है जो मुझे पता होती है न उसी के बेसमा आप लोगों मैं थोड़ा content पर वाइट करा देता हूं जिससे कि मेरे भाई यह जो दोस्त है फ्रेंड् इसलिए मैं आपके साथ हमेशा तत पर रहता हूं आपकी help के लिए और आपको वीडियो प्रवाइट कराता रहता हूं ठीक है और यह आप भी यदि मुझे सपोर्ट करोगे तो यार मुझे अच्छा लगेगा और मैं अच्छे-च्छे आपको जानकारी प्रवाइट कराता रहूंगा तो फ्रेंड्स जैसे कि आप देख सकते हैं आपना गूगल आपको ओपन कर लेना है आपको गूगल में आपको टाइप करना है ncvt official website ठीक है इस पिरकार से जैसे कि आप इसको जो है टाइप करके सर्च करोगे तो इस पिरकार से आपके सामने जो है एक ऑपिसल स ठीक है यह ओपिसल साइड इसी पर आपको क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने कुछ इस तरह का पेच अगला ओपन हो जाएगा तो फ्रेंड्स यहापन नेटवर्क की थोड़ी प्रॉबलम की वज़े से क्योंकि सर्वर वहूद डाउन है तो इस फ्रेंड्स आपकी जो ओपिसल साइड ओपन हो चुकी है तो फ्रेंड्स सबसे पहले जैसे की डेक्स्टोप साइड में इसको कर लेते हैं जिस परकार आपकी जो साइडे कुछ होती है वो लेप्टोप में बर्जिन में करन्वर्ट हो जाती है तो इस परकार हम इस साइड क लेप्टोप वर्जन में कर लेते हैं करने के लिए आपर तीन बिंदू दिखाई देने यहाँ पर आपको सिंपल सा क्लिक कर लेना क्लिक करने के बाद आपको जो है नीचे स्क्रोल कर लेना है यहाँ पर लिखा हुआ फ्रेंड्स डेक्स्टोप साइड तो इस पर आप जैसे क लिए करोगे तो आपके सामने यह जैसे कि लैपटोप में वर्जन होता है उसी साइट का मोड लैपटोप लैपटोप वर्जन में जो साइड खुलती है उसी में कनवर्ट हो जाता है इसका मतलब यह है ठीक है तो अगला पेज आपका ओपन हो जाएगा यहाँ पर थोड़ा इंटरनेट की प्रोब्लम हो सकती है बाकी तो आप इसली कर सकते हैं तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं यह विल्कुर डिजी जो आपकी आईटाई की ओप फिकेसन मतलब यह तरह से ओव है ठीक है तो मैं यहाँ पर बता देता हूं कि सबसे पहले तो यहाँपर मैं आपको अब गद कराना चाऊंगा कि आप अपना कैसे देखे कुछ भाइयोंनों देख लिया हूं कुछ उक्ष्युक्र भी नहीं देखा हूँ तो यहाँ पर हम ब option है तो चलिए मैं आपर क्लिक कर लेता हूं क्लिक करने के बाद आपके सामने जिसे आप क्लिक करोगे तो हैं आपर आजाएगा certificate verification अगला option आजाएगा certificate training search और mark seat seat मतलब तीसरे वाले option पर आपको click कर लेना है मैं उनीके लिए बता रहा हूं जो अपना mark seat देखना चाहते हैं result result कैसे देखना है तो आपको तीसरे वाले इस पर क्लिक कर लेना है नीचे वाले option पे चलिए मैं यहाँ पर अपना जो भी semester है अनुलव है वो आप इसमें search कर लेंगे तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं थोड़ा सा पुरूपतोर के आदार पर बिदला पूप दिखा रहा हूं थोड़ा ठीक है बात कर लेते फ्रेंड्स जो कि मैंने पहले सी copy करके रखा हुआ एक नमबर ठीक उसी के माद्यम से मैं यहाँ पर आपको जो है दिखा देता हूं आपको अपना यहाँ पर रोल नमबर अपना यह रिश्टेशन नमबर आगे आपको करना है यहाँ पर system जो एक्जाम सिस्टम है वो किस पिरकार का है जो भी पिर मोड हुए है वो यहाँ पर यह डालेंगे देखो यह option आजाएगा जैसे आप उस पर किलिक करोगे semester या एनुलर तो आपको इस वाले पर किलिक करना है इस पर ठीक है जितने भी पिर मोड वाले हैं जिनका first year का ठीक है यह फस्ट एर का वह है जो आप रिजल्ट देख रहे हो ना first year का है ठीक है यहाँ पर जैसे किलिक कर लेंगे तो साइट इस परकार आपके सामने कुछ लोडिंग लेगी उसके बाद आगे का प्रोसेजर आपका start हो जाएगा तो फ्रेंस नेटवर्क की बज़े से आपको थोड़ा यहाँ पर बेट करना पड़ सकता है बट मैं आप मैं तो बेट रही रहा हूं फर्स्ट इयर का देखना है ठीक है तो इस परकार से आपको यहाँ पर किलिक करने के बाद फ्रेंस फिर से लोडिंग हो चुकी है यह तो कुछ प्रोब्लम आपको देखने पड़ सकती है साइट वे क्योंकि अभी सर्वर थोड़ा ठीक है उसके बारे में बात करेंगे फ्र करवा सकते हैं और कैसे बढ़वा सकते हैं ठीक है आगे हम क्लिक करेंगे फ्रेंस यहाँ पर तो यहाँ पर अपना जो यहर है वो आपको सलेक्ट कर लेना है तो भाई वन यहर का तो यहाँ पर सलेक्ट कर लेते हैं करने के बाद फ्रेंस आपको नीचे में क्या करना है जब आपका registration number हो जाएगा और यहाँ पर exam system envelope हो जाएगा और यहाँ पर year one year तो आपको simple सा नीचे में यहाँ सर्च में क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद आपके सामने आपका result open हो जाएगा तो friends यही जाएगा ती और आपको अपना जो है कि result कैसे जो number है वो कैसे वड़भास सकते हैं तो friends चलिए आएए मैं बात कर लेता हूँ यहाँ पर ठीक है तो friends आप मैं बात कर लेता हूँ यहाँ पर number पर ठीक तो friends कुछ condition यह है कि आपको यहाँ पर क्या करना है सबसे main वाद आपका result हो गया आपने result अपना देख लिया यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा बैट यहाँ पर कुछ बंदों का जो यहाँ पर देखेंगे जहाँ आप मैं highlight करूँआ overall result fail in engineering drawing कुछ काफी बंदे भाई काफी अधिक मातर में यहाँ पर fail in engineering drawing में हो चुके हैं ठीक है यहाँ पर देख सकते हैं इस बंदे के जो marks हैं engineering drawing में ठीक यहाँ पर आठ marks हैं देखो भई यहाँ पर सर्थ एक थी पिरमोड का एक यहाँ पर सर्थ नियम था एक theory, trade theory का एक exam होगा और एक आपका engineering drawing का exam होगा यहाँ पर दो exam के base पर आपको पिरमोड किया गया है यह बात आप कान खोल कर सुन लीजिए और उसके अनुसार जैसे जैसे इन subject में जितने नमबर आएंगे उसी के अनुसार आपको अगले subject जैसे employment skill हुआ और जैसे आपका employment skill हुआ, work of calculation है ना और trade, practical और यह वाला format assessment ठीक है मतलब इन subject को trade, theory और engineering, drawing के अधार पर इनके दुआरा ही आपको अगले subject में नमबर दिये गए हैं बट यहाँ पर क्या है बट जब पिरमोड किया एक सोचने वाली बात है चलो आपने दोनों exam दिए exam देने के बाद जो है पिरमोड का मतलब क्या होता है सारमोड सब कुछ पास किया जाए ठीक है यही तो मतलब होता है बट यहाँ पर कुछ को पास कर दिया यहाँ पर कुछ को फेल कर दिया ठीक है तो भाई यही पर मैं थोड़ा सा यही update आप लोगों को दिखाना चाहता दिखाना है क्या फ्रेंड्स आपको कि नीचे में जैसे आओ गें आप तो यहाँ पर जो लिखा हुआ है in case यह वाली लाइन जो पड़ो गई है ठीक है तो in case you are not satisfied मगर with the result displayed you can given by click the मतलब अगर आप अपने result से इसमें को option आया हुआ है यह अगर आप अपने result से संतुष्ट नहीं हो कि मेरे इस subject में इतनी number क्यों है तो आप इसके लिए एक option option आ रहा है बट अभी यह ऐसा है मतलब ठीक है black हो रहा है is a green list ठीक है तो इस option पर आपको click करना है और अपना option जो है result के बारे में उठा सकते हैं कि मेरे subject में इतनी कम number क्यों है ठीक है अगर आपके marks जो बढ़ जाए और आप जो engineering drawing में फेलना है वहाँ पर आप पास हो जाएं तो friends मैं यही कहना जाओंगा मुझे आप लोगों को update करना था यार मुझे अच्छे से इस बारे में जानगारी है और आप इसका फायदा उठा सकते हैं इस option को यह जब कप करना है आपको result जैसे check करोगे तो हो सकता 3-4 दिन के बाद आपका यह option इस पिरकार से देख सकते हैं highlight जो मैंने यहां किया है green wish user manual of trainers ठीक है तो आप लोग इस option पर जागर अपनी जो परिशानी है problem है result के बारे में किसी subject में कितने number क्यों दिये हैं इतने क्या मतलब ठीक है तो आप अपनी परिशानी इसमें box में अपना type करके और अपना जो डिजिटी दुवारम वो है system उसको आप अपने अंडर में ले के थोड़ा सा और यहां पर सवाल जवाब तो result के बारे में आप कर सकते हैं friends तो यहां पर जब यह होएगा ना green समतलब नीले से color का हो जाएगा भी तो black है इस पिरकार से हो जाएगा जहां पर highlight के इस पिरकार से हो जाएगा तो यहां पर click करने के बाद यहां पर देखो लिखा भी है इतने इतने को यहां पर हो जाएगा ठीक है तो भाई यहां पर आप अपने अगर चाहते हैं कि भाई मैं फेल नहीं हूं पास हूं तो यहां पर आप देख सकते हैं ठीक है कि आपको result अपना कैसे ठीक करवाना है और मैं यहां पर भाई आपको यह करना है यह आप चाहते हैं तो ठीक है बना दरवाइस जो पास हैं वो नहीं करेंगे जो फेल है न एक सब्जेक्ट यो दो सब्जेक्ट वो इस चीज का love यहां पर उठा सकते है ठीक है friends तो मैं आप तो यहां पर कुछ बंदों को पास कर दिया गया तो यहां पर जो पास हो गए और जो आपने एक दो सब्जेक्ट में फेल लाइब ज़्म उठा सकते हैं आप पर मैंने बता तहाँ आपको क्या करना है ठीक है तो आज तक के लिए इतना ही था और यदि आप मेरे मतलब आप चाहते हो कि जैसे यह ओप्जन ओपन हो आपको वीडियो बनाऊ बिल्कु लाइब बिद्पूरूप के साथ ठीक है तो मुझे कमेंट बोक्स में बताना और भाई यार चैनल पर नहीं हुआ चैनल को सस्क्राइब जरू कर लो और यार वीडियो अगर आपको पसंद आई हो और आपके लिए जो मैंने आपको वीडियो प्रिवाइट कराई है आपके लिए कोई थोड़ा बहुत हैलफूल है तो वीडियो को लाइक जरू कर देना और चैनल को पहली बार हो तो चैनल को सस्क्राइब जरू कर देना मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद